Dhaakad khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
वो आहा भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। जी, Dhaakad khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। क्या इस शेर को आज हम मीडिया पर लागू कर सकते हैं कि एक लोग आहा करें तो मीडिया चर्चा कर देती है, हंगामा बर्पा कर देती है, शाम के पाँच बजे से लेकर रात के दस बजे तक प्राइम टाइम शो शुरू कर देती है, दिन भर चिल्लाती रहती है, चीखती रहती है, तरह तरह के लोगों को बैठा के तरह तरह की बात करती रहती है। लेकिन वो लोग अगर कत्ल भी कर दें तो मीडिया चर्चा नहीं करती। तो मीडिया किस तरीके की हो गई है, क्या मीडिया को होता जा रहा है? दरबारी सरकारी बनने के चक्कर में मीडिया, भोंपू मीडिया जिसे गोदी मीडिया भी कहते हैं, पता नहीं क्या करके रहेगा। आप लोगों से क्यों इतना झूठ बोलने पर उतारू हो गया है, क्यों अपनी विश्वसनीयता को ताक पे रख दिया है? सरकारी न्यूज़ चैनलों की ताम का तरह काम कर रहे हैं प्राइवेट न्यूज़ चैनल, और पत्रकार ऐसे काम कर रहे हैं जैसे पार्टियों के प्रवक्ता हों। प्रवक्ताओं की ज़रूरत ही नहीं है उनके प्रोग्राम में भेजने के लिए। बात कर रहे हैं हम जो महाराष्ट्र में बवाल हुआ, क्या ये पहली जगह बवाल हुआ जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है? भारतीय जनता पार्टी की जहां जहां सरकारें हैं वहां इस तरीके से बवाल हो रहे हैं और सरकार law & order को कंट्रोल करने में फेल साबित हो रही है, लेकिन मीडिया खामोश है। मीडिया की खामोशी क्यों है? मीडिया क्यों नहीं दिखाता कि भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में ही फैल नहीं हुई है, वो हरियाणा में भी फैल हुई है, उत्तर प्रदेश में भी फैल हुई है, गुजरात में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, सब जगह फैल हुई है। लेकिन मीडिया आपको वो तस्वीर नहीं दिखा रहा है, पर वो तस्वीर हम ज़रूर आपको दिखाएंगे क्योंकि वो सच्ची तस्वीर है। सरकार से जवाब लिया जाना चाहिए, सरकार से रिपोर्ट ली जानी चाहिए, सरकार से बात की जानी चाहिए। आखिर आपके पास कोई कमज़ोरी तो है नहीं, प्रचंड बहुमत की सत्ता आप चला रहे हैं, खूब धुआंधार आप बातें करते हैं, लफाजी, और आप सिर्फ जुमलेबाजी करते हैं और जुमलेबाजियों के सहारे आप सरकार चला रहे हैं, केंद्र में भी और प्रदेशों में भी। लेकिन जहां law & order की बात होती है वहीं law & order टाइम टाइम फीस निकल जाता है आपका। आपके पास तमाम इनपुट होने के बाद खुफिया विभाग के फिर आप फेल हो जाते हैं। बात शुरू करते हैं, कुछ चीज़ें आपके सामने बारी-बारी से रखने की कोशिश करूंगा, उम्मीद है आपको अच्छी लगेंगी, और अच्छी लगेंगी तो आप अपनी बेबाक राय इस पर ज़रूर दीजिएगा। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारी खबरों को लाइक कर सकते हैं, अच्छी लगे तो शेयर कर सकते हैं, क्योंकि अच्छी चीज़ें आज आपको ढूंढने में मिलेंगी नहीं। हम लोगों को भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है आपके सामने कुछ चीज़ें रखने के लिए, तो हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये बातें पहुँचें, क्योंकि जो जिम्मेदारी सीट पर बैठा हुआ है जवाबदेही उसी से ली जाएगी।
इधर की बात करना उधर की बात कर, ये बता के काफिला क्यों लूटा, मुझे रहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। रास्ते में किसने मुझे लूट लिया लूट लिया मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो रहबर बने घूम रहे हैं, जो law & order की गारंटी देने की बात करके सत्ता में आए थे, जिनके पास प्रचंड बहुमत की सरकार है, उनसे तो सवाल किया जाना चाहिए, उनकी कार्यशैली पर तो सवाल उठाना चाहिए। ये मेरा काम है और मैं इस अपनी जिम्मेदारी को बखूबी करूंगा। शुरुआत करता हूं महाराष्ट्र से। आपने कल परसों जो तस्वीरें देखी, पूरा महाराष्ट्र जल रहा है। पूरे महाराष्ट्र में लगातार तोड़फोड़ की, महाराष्ट्र बंद होने की खबरें आ रही हैं। क्यों आ रही हैं? जबकि सात, आठ, दस, पंद्रह दिन पहले आपको पता था कि कोरेगांव, जो भीमा कोरेगांव में शौर्य दिवस है, वो दलित समाज मनाएगा और दो सौवां दलित समाज दो सौ साल पूरे होने पर इस बार विशेष समारोह का आयोजन करेगा। और उस समारोह के आयोजन को लेकर कुछ हिंदुत्ववादी ताकतें, हिंदुवादी ताकतें नहीं सब, हिंदुत्ववादी ताकतें उसके विरोध कर रही हैं और सरकारी अफसरान को शिकायती पत्र देकर बाकायदा मांग कर रही हैं कि दलितों को कोरे भीमा कोरेगांव में आयोजन करने की अनुमति ना दी जाए। फिर भी आप खामोश रहते हैं, आपको समझ नहीं आता है वो लोग जो विरोध कर रहे हैं वो अगर अपनी पे आएंगे तो क्या करेंगे, वही करेंगे जो उन्होंने पूरे महाराष्ट्र में किया है। लेकिन मीडिया आपको सिर्फ ये रूप दिखा रहा है कि दलितों ने बसों को तोड़ दिया, दलितों ने तांडव मचा दिया, दलितों ने ये कर दिया, दलितों ने वो कर दिया। अब होगा ये कि दलितों पे मुकदमे दर्ज हो जाएंगे, उनके पढ़ने लिखने वाले नौजवान जो बच्चे हैं वो जेल में डाल दिए जाएंगे, गरीब माँ बाप जो हैं वो बाहर थाने कोर्ट कचहरी के चक्कर काटते काटते मर जाएंगे और जो अगल बगल के लोग होंगे उनकी हिम्मत, उनकी ताकत टूट जाएगी। ऐसे ही होता है सब। जब बगल वाला देखेगा अरे रहने दे बाबा उस रैली में मत जाया कर, अरे भाई वहाँ ऐसी बातें मत किया करो, मुकदमे लगा के जेल डालते हैं, जीवन बर्बाद कर देते हैं, माँ दर दर की भिखारन हो गई है, बाप दर दर का भिखारी हो गए, कहाँ से पैसे लाए? क्योंकि इंसाफ पाना, अपने बच्चों को बेगुनाह साबित करना कोर्ट कचहरी में आसान काम नहीं है। सरकारें तो अपना पूरा मशीनरी का इस्तेमाल करके बर्बाद कर देंगे, यानी कि दोनों सूरत में दलित समाज का ही नुकसान है। और इस बात की क्या गारंटी है कि तमाम के तमाम बवाल दलित समाज ने किए हैं? क्योंकि प्रकाश अंबेडकर जो बाबा भीमराव अंबेडकर के पोते हैं, उनका साफ कहना है कि दलितों ने नहीं किया है। उनका साफ कहना है कुछ लोगों ने सुनियोजित ढंग से दलितों को बदनाम करने के लिए किया है। एक बात उन्होंने और साफ कही कि अगर पुलिस कार्रवाई करती तो शायद इतना सब कुछ ना होता। वो किस बारे में कह रहे हैं वो आपको पहले बता देता हूं। इकतीस दिसंबर को जब लोग कोरेगांव में जो आयोजन होने वाला था उसमें शामिल होने के लिए जा रहे हैं बस में सवार होकर, तो कुछ हिंदुत्ववादी ताकतें, आरोप है प्रकाश अंबेडकर का, वो उनकी बस को रोक लेती हैं, उनके साथ मारपीट करती हैं, लूटपाट कर देती हैं।
वो लोग थाने जाते हैं क्योंकि कानून का पालन करना है साहब। आपको किसी ने लूट लिया तो आप भी थोड़ा उसको उल्टा लूट लोगे, पुलिस के पास जाओगे, पुलिस के पास जाते हैं, शिकायत दर्ज कराते हैं, लेकिन पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करती है, तब जाकर तीन दिन बाद ये बवाल सामने आता है। तो जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार है शासन और प्रशासन, लेकिन उस पर ये आपका मीडिया खामोश बना हुआ है। ये सिर्फ इस तरीके से पूरी खबर को प्रेजेंट करके आपके सामने दिखा रहा है जैसे दलितों ने ये कर दिया, दलितों ने वो कर दिया। खैर, हम अपने मुद्दे पे वापस आते हैं। तो महाराष्ट्र आपके सामने जल चुका है, दिख चुका है। इन सारी बातों को बताने का मकसद ये है आपके सामने कि सरकार जानती थी कि कोरेगांव में जहां हर साल इस तरीके का आयोजन होता है, वहां इस साल आयोजन कुछ ज़्यादा होगा, ज़्यादा लोग इकट्ठे होंगे और कुछ हिंदुत्ववादी ताकतें जो हैं वो उन्हें रोकने की कोशिश कर रही हैं इस बार। तो सरकार को समझ आनी चाहिए थी ना, लेकिन सरकार फैल, मीडिया खामोश। किसान आंदोलन में भी ऐसे ही हुआ, वहाँ भी ऐसे ही आपकी कानून व्यवस्था पूरी तरह चौपट हो गई महाराष्ट्र के अंदर, आप कुछ नहीं कर पाए। अब यहाँ से निकल के चलते हैं हरियाणा। हरियाणा में आपने अभी ताज़ा मामला देखा होगा जब बाबा राम रहीम को गिरफ्तार कर लिया गया और बाबा राम रहीम की गिरफ्तारी के बाद बवाल मचा, चालीस लोग मारे गए हैं सब। जिनके घर के मरे होंगे ना, उनसे जाके पूछिए उनके दर्द को। आपके पास तो पूरी व्यवस्था थी, आपके पास पूरे इनपुट थे, खुफिया रिपोर्ट थी, बारह सौ गाड़ियां कैसे आ गई बाबा के साथ कोर्ट तक? गाड़ियों की जांच कैसे किए बगैर वहां तक आने दिया गया? तो आपको पता ही नहीं चलता है कैसे अनुभवहीन लोग सत्ता में बैठ गए हैं, जिन्हें सत्ता चलाने की तमीज़ नहीं है, जिन्हें सत्ता चलाने का शऊर नहीं है, जो सिर्फ बयानबाजियां करते हैं, जो सिर्फ लफाजी बातें करते हैं, जो सिर्फ जुमलेबाजी कर रहे हैं और उससे सरकार चला रहे हैं। क्या उससे सरकारें चल पाएंगी? सरकारें चलती हैं सिस्टम से, एक पूरी कार्यप्रणाली बनी हुई है, पूरा एक सिस्टम बना हुआ है, उससे सरकारें चलती हैं, आपको पता ही नहीं चला। और चालीस लोग हरियाणा में मर गए। हरियाणा में थोड़ा पीछे चलते हैं इसी हरियाणा में, क्योंकि हरियाणा का जिक्र करें तो पूरा हरियाणा का जिक्र करेंगे, बाद में दूसरी स्टेट पे चलते हैं। जाट आंदोलन शुरू हुआ आरक्षण को लेकर, क्या क्या नहीं हुआ इस हरियाणा के अंदर। मुरथल के अंदर चलती हुई कारों से बच्चियों को, लड़कियों को, महिलाओं को उतारा गया और उनके साथ कैसी हैवानियत दरिंदगी की गई। पूरा रोहतक जला दिया गया, पूरा हरियाणा जला दिया गया और आप law & order कंट्रोल नहीं कर पाए। वो तब जबकि आपकी प्रचंड बहुमत की सरकार है। तो क्या महाराष्ट्र, क्या हरियाणा, आप पे जब law & order situation control करने की बात आती है तो आप ये करते नहीं हैं। हो सकता है इसके पीछे कोई साजिश भी काम करती हो। आप लोगों को आदी बनाते जा रहे हैं कि दंगे के, बवाल के लोग आदी हो जाएं, हिंसक वारदातें करने के लोग आदी हो जाएं, हिंसक वारदातें सहने के लोग आदी हो जाएं और कल को आप इसका किसी और बड़े रूप में फ़ायदा उठा लें।
आगे चलते हैं साहब हरियाणा से निकल के, हरियाणा से निकल के बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान की तस्वीरें किसी से छिपी नहीं हैं। शंभूलाल लेगर ने जो वारदात को अंजाम दिया, एक गरीब मजदूर को धोखे से बुला के ले गया कि मैं प्लॉट बनवाना चाहता हूँ, वहाँ निर्माण कराना चाहता हूँ, पीठ पे पीछे से धोखे से वार कर दिया और अपनी मर्दानगी का मुजाहिरा किया, उसको मारा पहले, फिर पेट्रोल डाल के जला दिया, वीडियो बनाई और ना जाने क्या क्या बकवास की कि मैंने लव जिहाद के चलते इसको मार दिया। ठीक साहब, घटना हो गई। law & order की सिचुएशन यहां भी आपसे फैल हो गई। उदयपुर में पता नहीं कहां कहां के लोग इकट्ठे हो गए, ऐसे एसपी का सर फोड़ डाला उन्होंने, कोर्ट के ऊपर चढ़ के भगवा झंडा फहरा दिया। ये हैं आपकी प्रचंड बहुमत की सरकारें जो law & order के मामले में किस तरीके से फैल हो रही हैं। तमिलनाडु की एक पुलिस एक बदमाश को पकड़ने आती है राजस्थान के अंदर, उसके इंस्पेक्टर को बदमाश मार दे रहे हैं राजस्थान के अंदर। पुलिस भी सुरक्षित नहीं है, लेकिन मीडिया खामोश नहीं बात करेगा वो कि law & order क्यों फैल हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि मीडिया में भी उसी वर्ग के, उसी समाज के, वही मानसिकता रखने वाले लोग बैठे हैं। वो क्यों बात करेंगे? वो तो तब वैसी बात करेंगे जब उन्हें लगेगा कि उत्तर प्रदेश में एक पिछड़े समाज से ताल्लुक रखने वाला अखिलेश यादव सरकार चला रहा है, तब वो जरूर कहेंगे जंगल राज आ गया। जब हरिया-, अ, अ, बिहार के अंदर सत्ता के अंदर अगर लालू प्रसाद यादव होंगे साथ में शामिल, तब वो जरूर कहेंगे कि जंगल राज वापिस आ गया है। अब जंगल राज नहीं है। हरियाणा जल जाए, हिमाचल, अ, आपका महाराष्ट्र जल जाए, आपका राजस्थान जल जाए, कुछ भी हो। अब आगे चलते हैं राजस्थान से निकल के साहब उत्तर प्रदेश की तरफ आते हैं। उत्तर प्रदेश में आपने देखा होगा बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में लड़कियों से छेड़छाड़ होती थी। बनारस के सांसद हैं माननीय प्रधानमंत्री महोदय, वो वहां पर जाते हैं, बहुत बड़ी जनसभा करते हैं, कहते हैं मैं मुस्लिम औरतों से भी मिलने आया हूं, सौ मुस्लिम औरतों को भी बुलाते हैं। लड़कियां अपना दर्द सुनाना चाहती हैं, उनके साथ जो छेड़छाड़ होती है, बदतमीजी होती है, वो बताना चाहती हैं। लेकिन जब ये भनक माननीय प्रधानमंत्री को लगती है तो बताते हैं कि वो अपने रोड शो का रोड ही चेंज कर देते हैं, यानी कि जिस रूट से उन्हें निकलना था वो रूट ही बदल देते हैं ताकि वो लड़कियां उनके सामने ना पड़ जाएं। और जो कैमरा उनको फोकस कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया उनको फोकस कर रहा है, वो कहीं वो उन लड़कियों का दर्द ना दिखाना शुरू कर दे कि प्रधानमंत्री के सामने, ए, प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में ये स्थिति है। मीडिया तो नहीं दिखाएगा साहब, अगर आप सही रास्ते से भी जाते तो आपका ये भोंपू मीडिया नहीं दिखाएगा, क्योंकि इनको दिखाना नहीं है, इनको तो आपसे चवन्नी अठानी पता नहीं क्या चाहिए। कारपोरेट का मीडिया है, क्या हासिल करना चाहता है और देश के अंदर पूरी एक धारणा बना के रखना चाहता है, लोग उसी में जीते रहें, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे, वो कब अच्छे दिन आएंगे और कब आ रहे हैं, इसी में जिला के रखना चाहता है। उन लड़कियों के साथ पुलिस बर्बर व्यवहार करती है, मारपीट करती है, दुनिया भर का बवाल खड़ा हो जाता है, आपका law & order फेल हो जाता है। आदित्यनाथ योगी जी, आप तो law & order के मुद्दे पर आए थे उत्तर प्रदेश के अंदर, आपने कहा था हम बिल्कुल कानून व्यवस्था एक शानदार तरीके से रखेंगे। इससे पीछे फिर चलते हैं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश का सहारनपुर जिला है, योगी जी ने 19 मार्च को शपथ ली।
और सहारनपुर जिला पहले जला तेईस अप्रैल को और फिर जला पाँच मई को। पहले जला सड़क दुधली गांव में, फिर जला शब्बीरपुर गांव में। आपका law & order, आपके इनपुट, आपकी खुफिया रिपोर्ट, प्रधान फोन करके आठ बजे सुबह बता दे रहा है साहब ये महाराणा प्रताप के जन्मदिन पर शोभा यात्रा हमारे गांव से निकालेंगे, इनके पास परमिशन नहीं है। पहली बार ये ऐसा कर रहे हैं, हम लोगों को चिढ़ाने के लिए ऐसा कर रहे हैं, दलित समाज के लोगों को इसलिए ऐसा कर रहे हैं कि सामान्य सीट होते हुए भी मैं यहाँ पे जीत गया हूँ, एससी समाज का प्रधान वहाँ जीत गया सामान्य सीट होते हुए। ये चिढ़ावनी बातें कर रहे हैं, उससे बवाल हो जाएगा। इनपुट दे रहा है आपको एसडीएम को, फिर भी उस पर काम नहीं किया जाता और दिन के साढ़े बारह बजे वहां बवाल हो जाता। दलितों की पूरी बस्ती को चुन चुन के घरों को जला दिया जाता है। ये है आपका law & order और ये है आपका प्रचंड बहुमत की सरकार। ठीक है सर, अब आगे चलते हैं उत्तर प्रदेश से निकल के हम लोग मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में आपने देखा होगा मंदसौर में किसान आंदोलन हुआ। जब तक किसान आराम से आंदोलन करते रहे आपकी समझ में कुछ आया नहीं, फिर पता नहीं आपकी पुलिस ने उन पर फायरिंग कर दी, आपको कुछ रिपोर्ट्स ही नहीं मिल रही थी किसानों में कितना गुस्सा है, क्या बात है, किसान मार दिए गए। तो ये है आपका law & order. Maharashtra, Haryana, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, सब जगह की अगर आप तस्वीरें उठा के देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि इनके पास पूर्ण बहुमत है। कोई गठबंधन की सरकारें नहीं चला रहे हैं जहां मजबूरी है। तब आपके सामने सिचुएशन ये आप लोग law & order इतना अच्छा दे पा रहे हैं, लेकिन मीडिया इस पर भी खामोश है। अब यहाँ से चलते हैं गुजरात में, मोदी जी के गुजरात में, विकसित गुजरात में, गुजरात मॉडल में, जिसको पूरे उत्तर प्रदेश ही, पूरे भारत ही नहीं पूरी दुनिया में बेचने की कोशिश, दिखाने की कोशिश की गई। हालांकि हार्दिक, जिग्नेश और अल्पेश ने पूरे उसकी जो कलई खोल के रख दी गुजरात विकास दावों की, वो मोदी जी ने खुद खोल दी। अगर विकास हुआ होता तो वो पाकिस्तान को बीच में नहीं ले आते, अगर विकास हुआ होता वो तो सलमान निज़ामी को बीच में नहीं ले आते, अगर विकास हुआ होता तो वो हज और राम की बात नहीं करते, अगर विकास हुआ होता तो वो नीच नीच जाति इन शब्दों का प्रयोग नहीं करते, अगर विकास हुआ होता तो मुल्ला अहमद पटेल की बात नहीं करते कि मुल्ला अहमद पटेल मुख्यमंत्री बन जाता, वो विकास पर रहते, पर विकास पर नहीं रहे क्योंकि विकास हुआ ही नहीं है। विकास तो कहना राहुल गांधी का वहाँ पागल हो गया। खैर उसी गुजरात की बात करते हैं। इस गुजरात के अंदर दो घटनाओं का आपसे जिक्र करूंगा। पहली, जो पटेलों का आंदोलन शुरू हुआ, क्या law & order की सिचुएशन आपसे कंट्रोल नहीं हो पाई? क्या law & order की स्थिति आपसे कंट्रोल नहीं हो पाई? आपके पास इनपुट नहीं थे, तमाम खुफिया इनपुट थे, लेकिन फिर भी सड़कों पर क्या तांडव हुआ, क्या नंगा नाच हुआ, क्या आपकी पुलिस ने किया, तमाम के सामने है। इससे आगे चलते हैं गुजरात के अंदर ऊना कांड हुआ, दलित समाज के लोग मरे हुए पशु की खाल उतार रहे हैं, उनको मारा जाता है, उसके विरोध में सोशल मीडिया पर वायरल किया जाता है। दीवा वो देखिए साहब क्या है आपका law & order.
मारा जाता है, आपका क्या खौफ है आपके कानून का, आपकी क्या कानून व्यवस्था चौपट है। लेकिन मीडिया क्योंकि इस एंगल से दिखाएगा नहीं। फिर मैंने कहा क्योंकि मीडिया भी किसी को सत्ता में बनाए रखने के लिए और किसी को सत्ता से दूर रखने के लिए काम कर रहा है, क्योंकि मीडिया के अपने हित हैं, मीडिया आपके लिए काम नहीं कर रहा है। तो वहाँ ऊना जैसी घटना हुई। तो ये फ़िलहाल अभी के मुद्दे हैं, अगर एक लंबी इतिहास में जाऊंगा तो बहुत लंबी कहानी बन जाएगी, पर फिलहाल अभी के मुद्दे हैं महाराष्ट्र क्या, हरियाणा क्या, उत्तर प्रदेश क्या, राजस्थान क्या, मध्य प्रदेश क्या और आपका गुजरात। गुजरात क्या, तमाम जगह पे जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं वहां पर लगातार law & order की स्थिति ख़राब होती जा रही है, ख़राब की जा रही है साजिश के तहत। कुछ वोट अपने पक्ष में हासिल कर लेने के लिए वो स्थितियों को ख़राब किया जा रहा है। उस पर गंभीरता से सोचना और समझना और आप लोगों को देखना चाहिए, क्योंकि मीडिया आपको दिखाएगा नहीं, आप लोगों को खुद सर्च करके खुद समझ के देखना पड़ेगा। ऐसी ही बेबाक और बेखौफ खबरें देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट्स के रूप में राय देना अपनी बिल्कुल ना भूलें। फिर ऐसे ही सुलगते हुए मुद्दे के साथ, पूरे तथ्यात्मक आंकड़ों के साथ मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। अभी मुझे दें इजाज़त।